जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता, जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याक कर दुरगुणों को अपनाता है। बस सिदा मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता है। आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है। यह आत्म विश्वास है क्या। जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता। वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता। किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते हैं। ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती है। तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है। अर्थार आत्म विश्वास और कुछ भी नहीं। मन की स्थिती, जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रहे। और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश में होता है। स्वयम विचार कीजे।